और यहांपर डिफॉल्ट का उप्शन आपको दिख रहा है। इसके बाद यहां पर factory defaults पर आपको क्लिक करना और ok कर देना है यहां पर यह आपका admin का password मागेगा तो आपको password डाल देना है and then आपको ok कर देना है यह आपका जो device है यह default हो जाएगा factory default जैसे कि नए अडे xvr आपका आता है same उस condition में यह आ जाएगा okay